दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं R E P R E P L के बारे में, rudrabhishek enterprises Ltd के बारे में, जो कि दोस्तों बहुत ही बड़ी प्रोजेक्ट पर काम कर रही है दोस्तों कंपनी। नौ से ज़्यादा स्मार्ट सिटीज़ पर काम कर रही है दोस्तों। और इस कंपनी का जो क्लाइंट्स बेस है ना, बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां इसकी क्लाइंट्स है दोस्तों। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट शेयर है ये और काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। लंबे समय में आपको एक अच्छा प्रॉफिट बनाकर दे सकती है कंपनी दोस्तों। सो क्या हमें बाय करना चाहिए या फिर हमें होल्ड करना चाहिए या फिर हमें बाय कर सकते हैं। सो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में दोस्तों। थोड़ा सा हम डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे एक्चुअल में कंपनी है क्या, कंपनी क्या कर रही है, कंपनी के हाथ में क्या है, कंपनी के क्या क्लाइंट्स हैं। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को वेट कर रहे हैं तो दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। सबसे पहले दोस्तों हमें कंपनी के शेयर में पैसा नहीं लगाना, हमें कंपनी के बिजनेस में पैसा लगाना होता है। अगर आप एक इन्वेस्टर्स हो तो इन्वेस्टर्स हमेशा कंपनी के बिजनेस में पैसा लगाते हैं, ना कि शेयर में। लोग बिजनेस को खरीदते हैं, लोग बिजनेस में पैसा लगाते हैं, शेयर में नहीं, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पर कंपनी के सबसे पहले क्या देखेंगे, कंपनी की सर्विस देखेंगे, कंपनी क्या सर्विस प्रोवाइड करा रही है यहाँ पे। तो दोस्तों viability analysis, infrastructure service, urban planning and GIS, building and area design, BIM consultancy, structural design, service design, PMC, RERA, RERA consultancy, skill India, strategic marketing advisory, ये सारी सर्विस कंपनी प्रोवाइड कराती है दोस्तों। इसके अलावा मैं आपको अगर बता दूं कंपनी के पास जो प्रोजेक्ट्स हैं दोस्तों, यहाँ पर स्मार्ट सिटीज़ क्या क्या प्रोजेक्ट्स हैं दोस्तों, smart cities, urban plan and GIS, water management, hitech cities, मतलब स्मार्ट सिटीज़ बनाने की प्रोजेक्ट्स हैं, हाईटेक सिटीज़ बनाने के प्रोजेक्ट्स हैं, रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं, कमर्शियल एंड इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स हैं, हॉस्पिटैलिटी, एजुकेशन, ईटीसी प्रोजेक्ट्स हैं, स्पोर्ट्स इंफ्रा के पीएमसी, रेरा प्रोजेक्ट्स हैं, अदर प्रोजेक्ट्स भी हैं। तो बहुत सारे कंपनी में कंपनी कंपनी के पास प्रोजेक्ट्स हैं दोस्तों यहाँ पे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कंपनी के पास जो सिटीज़ हैं दोस्तों, कौन सी कौन सी सिटीज़ हैं वो स्मार्ट सिटीज़ हैं जहाँ पर ये कंपनी के प्लान जो हैं अंडर गोइंग में चल रहे हैं, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे। Smart cities, since the every beginning REPL has been involve in the smart city mission of government of India. Government of India का मिशन है जो कि स्मार्ट सिटी डेवलप करने में लगी हुई है, ठीक है, base in the first list. तो यहाँ पर दोस्तों इन फेज वन ऑफ, यहाँ पर हम यहाँ पे पढ़ेंगे इसको, in phase one one we were involved in developing the concept plan for two cities Bhopal and Dehradun. We assisted the municipal corporation in bidding with the government for getting selected in the list under Smart City Challenge. The plan for Bhopal Smart City was selected among the best top 20 in the first list. यहाँ पर currently under second phase of implementation, we are working of on detailed plan of Varanasi, Indore, Kanpur, Dehradun, Moradabad, Itanagar, Jodhpur, Vellore और एंड मा क्या ये मादु मदुरई क्या स्मार्ट सिटीज़। तो ये कंपनी में जो है मदुराई स्मार्ट सिटी है, ये जो सिटी है जिसमें कंपनी इनको स्मार्ट सिटीज़ बनाने का प्रोजेक्ट मिला हुआ दोस्तों।
और इन पर ये कंपनी जो है काम कर रही है यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी के पास जो है काफ़ी अच्छे खासे प्रोजेक्ट्स हैं और काफ़ी अच्छे खासे क्लाइंट्स भी है यहाँ पर। क्लाइंट्स दोस्तों किसी कंपनी के बहुत ही मजबूत होने चाहिए, जो कि एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है किसी भी चीज़ के लिए। यहाँ पर हम गवर्नमेंट क्लाइंट्स की बात करते हैं तो गवर्नमेंट क्लाइंट्स में दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट्स। यहाँ पर देखो स्मार्ट सिटी वाराणसी, और यहाँ पर आप देखोगे राज्य नगरीय विकास अधिकरण एनबीसीसी, ठीक है, ये उत्तराखंड, तमसो ज्योतिर्गमय, मध्य प्रदेश जल, ये क्या है, झारखंड सरकार, आगरा विकास प्राधिकरण, यमुना एक्सप्रेसवे, ठीक है, ये ministry of India, IT Goa, smart cities, ये क्या है, इसका सारे गवर्नमेंट के जम्मू एंड कश्मीर टूरिज्म, ये क्या है, गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, गवर्नमेंट क्लाइंट्स हैं यहाँ पे, ठीक है। अब हम देखते हैं कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट क्लाइंट्स देख लेते हैं, जो प्राइवेट सेक्टर के क्लाइंट्स होते हैं उनको भी देख लेते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्या क्या क्लाइंट्स हैं वो, तो यहाँ पर कंपनी दिखाती है एक बार, तो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कहाँ गया, क्यों नहीं ओपन हुआ, दोबारा देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन कोई दिक्कत नहीं, कॉर्पोरेट क्लाइंट्स तो हम देखेंगे ही देखेंगे दोस्तों। तो कहाँ ओपन हो रहा है ये, अरे कहाँ चला गया। वैसे मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे मैंने क्लाइंट्स देखे थे इसके, क्यों नहीं ओपन हो रहा है, क्या दिक्कत है। मैं यहाँ पर देख रहा हूँ इसमें क्लाइंट्स आ करके, तो यहाँ पर देख रहा है कॉर्पोरेट क्लाइंट्स ओपन तो हो रहा है लेकिन क्या दिक्कत है पता नहीं। हाँ यहाँ पे एक्चुअली मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, देखो कॉर्पोरेट क्लाइंट्स यहाँ पे देखें, देखो DLF building India, Dabur celebrate life, Hyundai wave city, Ansal, Omaxe, Risita, MR, MGF, Unitech, water front, SIPL, ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं दोस्तों, डीएलएफ पता है आपको नंबर वन कंपनियां हैं कंस्ट्रक्शन सेक्टर की, ठीक है, वो इस कंपनी के क्लाइंट्स है दोस्तों। तो ये कुछ बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो इसके क्लाइंट्स हैं दोस्तों, गवर्नमेंट्स की भी क्लाइंट्स हैं, प्राइवेट सेक्टर के भी बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं दोस्तों। तो ये लंबे समय में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे सकता है, ये लंबी रेस का घोड़ा साबित हो सकता है दोस्तों, क्योंकि कंपनी का जिस तरीके पास कंपनी, जिस तरीके से कंपनी के पास जो क्लाइंट्स हैं और क्लाइंट्स बेस है और प्रोजेक्ट्स हैं कंपनी के पास, उस तरीके से दोस्तों कंपनी बहुत ही मजबूत खड़ी हुई है, मजबूत फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग के साथ खड़ी हुई है, मजबूत बिजनेस के साथ खड़ी हुई है। Rudrabhishek enterprise limited is in an integrated real estate and infrastructure consultant. It provide end to end consultancy including marketing and strategic advisory service it to its clients. ठीक है, तो कंसल्टेंसी, मार्केटिंग, स्ट्रेटेजी कंपनी जो है सर्विस प्रोवाइड कराती है। यहाँ पे कंपनी की हम मार्केट कैप की बात करते हैं, दो सौ निन्यानवे करोड़ का मार्केट कैप है। अभी माइक्रो कैप कंपनी है दोस्तों, ग्रोथ का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। करंट प्राइस की एक सौ तिहत्तर रुपये है, स्टॉक पी तेईस है, बुक वैल्यू तिरपन है, आर ओ सी तेरह परसेंट का है, आर ओ ई तेरह परसेंट का है, दोनों एवरेज के तौर पर ठीक है। इंट्रिंसिक वैल्यू दो सौ दस है और करंट प्राइस होगा तेईस सौ तिहत्तर है, स्टॉक का पी तेईस है। अभी भी शेयर ओवर वैल्यूड नहीं है। डेट की बात करते हैं ग्यारह करोड़ का है, रिजर्व की बात करते हैं सेवेंटी फाइव करोड़ का है। कंपनी डेट फ्री है एकदम बिल्कुल भी, ठीक है।
करंट लाइबिलिटी थर्टी थ्री करोड़ की है, करंट एसेट जो है नाइन्टी थ्री करोड़ की है। तो कंपनी के पास एसेट्स काफ़ी अच्छे हैं। ऊपर से कंपनी की जो रिटर्न ऑन एसेट्स है वो भी ठीक है, दस परसेंट का रिटर्न ऑन एसेट्स है कंपनी के पास। सेल्स ग्रोथ लास्ट सेवन की ग्यारह परसेंट की है। प्रॉफिट जो है कंपनी का लास्ट फाइव ईयर से तेईस परसेंट के हिसाब से हम कह सकते हैं चौबीस परसेंट के हिसाब से कंपनी ग्रो कर रही है। कैश की बात बात करते हुए कंपनी के पास लगभग छः करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है। नेटवर्थ कंपनी की फिर नेटवर्थ जो है कंपनी की 92 करोड़ की यहाँ पे। और हम बात करते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग की 68 करोड़ की, सॉरी 68 परसेंट की प्रमोटर्स की होल्डिंग है और इंडस्ट्री भी 33 है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर जो है कंपनी ओवर वैल्यूड नहीं है, अंडर वैल्यूड देखने को मिल रही है यहाँ पे। और कंपनी की हम परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे दोस्तों तेरह करोड़ से कंपनी की सेल जो है पंद्रह करोड़ पहुँच चुकी है। और कंपनी की गिरावट की बात करें तो कंपनी में गिरावट की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे वैसे तो माइक्रो कैप है तो उसमें सेल्स में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा ज़्यादा देखने को मिलेंगे। मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाह रहा हूँ, जो स्मॉल के कैप शेयर होते हैं, पैनी शेयर होते हैं, इनमें उतार चढ़ाव उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। एकदम से बीस परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाए, चालीस परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाए, लेकिन अच्छे शेयर होते हैं वो फाइनली ऊपर ही जाते हैं। तो यहाँ पर हम देखें दोस्तों कंपनी में जो गिरावट है, सेल्स की गिरावट जो है यहाँ पे देखो तेरह करोड़ से अट्ठाईस करोड़ हुई, फिर छः करोड़, चौदह करोड़, उन्नीस करोड़, तीस करोड़ तक पहुंची, फिर चौदह, उन्नीस, फिर पंद्रह, तेईस, फिर पंद्रह। तो ये कहीं ना कहीं एक फैक्टर है जो छोटे शेयरों में ये देखने को मिलता है। बाकी हम ईपीएस की बात करते हैं, वन पॉइंट फाइव एट से बढ़ करके वन पॉइंट सेवन फोर हो गया है, इससे पहले टू वन फोर सिक्स था। तो दोस्तों ऑल ओवर अगर हम बात करते हैं कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है यहाँ पे। यहाँ पर अगर हम डेप्टर डेज की बात करते हैं दोस्तों तो मार्च 2022 में इसके डेप्टर डेज जो बढ़ गए थे 414, तो वो कहीं ना कहीं इसका एक कंपोनेंट था गिरावट का, ठीक है। गिरावट क्यों हुई? डेप्टर डेज का मतलब होता है कि कंपनी का पैसा फंसा हुआ है और मार्केट में पैसा फंसा हुआ है, वो जल्दी उसको कवर नहीं कर पा रही है। तो जो रियल इन्वेस्टर होते हैं जिनको पता होता है हमें क्या क्या देखना होता है, वो फिर क्या करते हैं कि अपना प्रॉफिट बुकिंग करने लग जाते हैं, ठीक है। दूसरा भी एक रीजन था इस कंपनी का, कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न भी दिया था, कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न भी बना कर दिया था, जिसकी वजह से कंपनी में गिरावट देखने को मिली थी। अगर मैं यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट आज तो देखो बारह साढ़े बारह परसेंट की तेजी देखने को मिली है, और मैं यहाँ पर अगर मैक्सिमम चार्ट ओपन करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे 2020, अठारह दिसंबर 2020, लगभग दिसंबर 20 तो निकल ही चुका था। उसके बाद आप देखोगे कब तक इकतीस दिसंबर 2021 तक एक साल के अंदर पैसे ने पैसे को जो है कंपनी ने डेढ़ गुना के लगभग कर दिया था, डेढ़ सौ परसेंट का लगभग रिटर्न दिया था, ठीक है, आप कह सकते हो। तो अच्छा खासा रिटर्न दिया कंपनी ने। उसके बाद कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। अब इसके बाद इसमें जो गिरावट हुई है, ये वाली जो गिरावट है आपको देखने को मिल रही है चालीस परसेंट की गिरावट। मैं हमेशा बोलता हूँ जो शेयर स्ट्रांग होते हैं और अच्छा शेयर अच्छा रिटर्न ला के देते हैं, जो शेयर फंडामेंटली स्ट्रांग होते हैं और कम समय में एक साल में अगर पैसे को दो तीन गुना कर देते हैं तो वो शेयर जो है उनमें ये ये मैं माइक्रो कैप कंपनियों की बात कर रहा हूँ, माइक्रो कैप स्मॉल कैप कंपनियों की, उनमें तीस से चालीस परसेंट की गिरावट देखने को मिल जाती है, क्योंकि उनमें होती है फिर प्रॉफिट बुकिंग, ठीक है।
मैं अगर ऑल ओवर बात करूं दोस्तों, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता दूं ये कंपनी मुझे बहुत अच्छी लग रही है। रियल्टी सेक्टर की कंपनी है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर की कंपनी है, रियल एस्टेट सेक्टर की कंपनी है। हाँ, रियल एस्टेट सेक्टर जो है अभी चल नहीं रहा है, आप और भी बड़ी कंपनियों को जाकर देखोगे वो भी नहीं चला है, तो वो भी एक घटक है इसमें कि शेयर में गिरावट क्यों हुई है, शेयर चल क्यों नहीं रहा है, ठीक है। कहीं ना कहीं वो भी एक घटक है कि दोस्तों कोई भी सेक्टर होता है शेयर मार्केट में उसका एक टाइम आता है, कभी रियल एस्टेट रियल एस्टेट दौड़ता है, कभी IT sector दौड़ता है, कभी फार्मास्यूटिकल, कभी कंज्यूमर, कभी कोई कभी कोई, ठीक है। तो अभी ये सेक्टर चल नहीं रहा है, वो भी एक वजह है। बाकी दोस्तों जिसके पास भी शेयर है परेशान ना हो, आप इसको लंबे समय के लिए होल्ड करके चल सकते हैं। जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं वो यहाँ पर बाय करके भी चल सकते हैं। बहुत ही ओवर वैल्यूड शेयर नहीं है, अंडर वैल्यूड शेयर है और अच्छा शेयर है दोस्तों। बाकी बाय करने से पहले एक बार अपने लेवल पर रिसर्च जरूर कर लें, ब्लाइंडली बिलीव किसी पे करना नहीं है। कमेंट्स करके बताना किसके पास कितने शेयर हैं, किस प्राइस पर, ताकि कोई डिस्कस भी हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, लंबी रेस का घोड़ा है ये, साल छः महीने में आपको हो सकता है कोई रिटर्न ना मिले, लेकिन लंबी रेस में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे सकता है। So thanks for watching and subscribe now.